सहरनपूर आज से यातयात महा की शुरुआत हो गई है अपनी सुदक्षा को देखते हुए वहान धीमी गती से चलाएं तीन सवारी न बिठाएं बिना हेलमेट दो पहिया वहान न चलाएं एवं चार पहिया वहान चलाते समय सीट वेल्ड का प्रयोग करें आज यातयात महा को लेकर पुलिस के जवानों ने रिजर्व पुलिस लाइन से यातयात महा जागरुक बाईक रैली निकाली इस जागरुक बाईक रैली को डि आईजी सहरनपूर रेंज सुधीर कुमार सिंग वरिस्ट पुलिस अधिक्षक डॉक्टर बेपिन ताड़ा एवं पुलिस अधिक्षक नगर अभी मन्यू मांगलिक द्वारा हरी जंडी दिखा कर रवाना किया गया इस मौके पर भारे पुलिस वल रहा मौजूद यह यातियात जागरुक बाइक रेली रिजर्ब पुलिस लाइन से शुरू हुई जो शहर की विविन बाजारों चौराहों से निकलते हुई आखिर में पुलिस लाइन में ही समाप्त हो गई इस मौके पर पुलिस उप महा नेरिक्षिक सुदीर कुमार सिंग ने कहा कि पूरा नवंबर यातियात महा के रूप में मनाया जाएगा ट्रैफिक नियमों के प्रती लोगों को जागरू किया जाएगा सुदीर कुमार सिंग ने कहा कि यातियात जागरूपता रैली का मुख्य उदेश है सभी लोग सुरक्षित रहें प्रतेग वर्ष की तरह इस वर्ष भी पूरे नवंबर महा को यातियात महा के रूप में मनाया जाएगा और यातियात ट्रैफिक जो रूल्स हैं उनकी उस लोगों में जागरूपता पैदा करने के लिए अवेनेस पैदा करने के लिए ये पूरे मंत में कारकराम चलाएग किये जाएंगे और इसका मुख्य उद्देश ये है कि सड़क पर चलते समय सभी लोग स्वरक्षित रहें और कम से कम कैज्वल्टी लोगों की जान कम से कम जाए ये उद्देश रहेगा इस पूरे मंत में लोगों की जागरू करना है ट्रैफिक के नेमों का पालन कराना है औ और लोगों की जान बचाने है ये इसका मोटो है